आप से जानना चाहता हूँ कि अब जिस तरह चुनाओ ते तीसरे चहुते चहरण के दिए बढ़ रहा है आप क्या मैसूस करते हैं इस तरह के मुद्दों का जनता पर कोई इंपक्ट है या फिर ये सिर्फ बयान बाजी तक सीमित रह जाएगा विरेंजी देखें ये चुनाओ गारंटी से सुरू हुआ था और अब हिंदू और मुसल्मान पर आ गया है निश्चिती समाज में जब धार्मी का अधार पर बाते आती हैं तो फिर वहाँ पर दुर्वी करण हो सकता है आप इसको एक धर्म युद्वी कह सकते हैं जिसमें अपनी अपन कंडे अपनाए जाते हैं ब्रजाज जी चुनाओं में एक तो मद्दान कम हो रहा है मद्दान कैसे बढ़ाए जाए गर्मी कैसे पैदा की जाए गर्मी बाहर पर बहुत रही है तो जो ये उतेजना वाले भासल होते हैं ये गर्मी लाते हैं और ये माहौल बनाते हैं कि आज चुनाव भले ही राजा महराजा औरंग जेब नवाब चम्रेक सिक्का चलवा दिया कोई मूर्ति भंजक था कोई तमाम सारी बातों पर लड़ा जा रहा है लेकिन ये बात सच है और रहेगी कि भारत में सम्विधान से चीजे चली हैं और सम्विधान ही इस तरक्की को आ तो फिर पुरानी बातों को लेकर हम कितने दिनों तक लड़ाई लड़ते रहेंगे इस देश में तमाम सारे अत्याचारी भी आए मूर्तियां तोड़ी मंदिर तोड़े और अंग्जेब जैसे लोग आए तमाम तुगलक आए तमाम तैमूर लंग आए लेकिन अक्बर्द भी नाम अलग-अलग तरह से दर्ज हैं इस देश के इतिहास में दवाबों की वज़ा से ही उत्तर प्रदेश को गंगा जमुनी तहजीब का सहर कहा गया आखिर कुछ नहोता तो फिर यह सब माएं उपाधियां ना दी गई होती है जहां जो ज्यादा संख्या में है उसने क लेकर बीजेपी ने बहुत बड़ा अंदोलन किया बीजेपी कि कई नेता उसमें जेल में भी गए थे उस समय वह मंत्री भी बने लेकिन आज मंत्री नहीं है तो यह सब बातें रही जो देश में आई गई लेकिन वोट परसेंट को बढ़ाना है अब तो बीजेपी को तीन 299 पार ही करना है 400 पार कहा रहा एक तो सूरत में निर्विरोध होई गया और आज यह किंदोर में कांग्रेस वाले ने भी पर्चावा अपस ले लिया अब तो साइब नारा बदल जाए 3009 पार जाए तो यह चुनाओ इस देश में इसलिए महात्पूर्ण है कि बीजेपी ने एक 400 पार का नारा दे दिया उस नारे को आज तक बढ़ी मुश्किल से साइथ कोई छूपाया हो सुना एक बार कोई छूपाया था देश की आजादी के 75 साल में तो अब वहां तक पहुंचना है इतनी सीटे जीत कर यह चमतकार वोट परसेंट घड रहा है कैसे होगा ब योगी अधितनाथ और राजनाथ सिंग ने भी आज नामांकन किया जी तो बहुत सारी चीजें चल रही है जी विरेंजी करें आज थोड़ा वक्त का भाव जी देखिए बसपा का के लिए लड़ना भाजपा के लिए नुकसान दायक चला गया हाला कि मायवत्ति अब मुसल जी देखिए भाजपा होमियोपाइथिक के उस ड्याक्टर की तरह है जो कहती है कि सीसी में से चार गोली धकन में निकाल के खायो और जब निकालो तो च्छै गोली गिर जात है और फिर दूई गोली अंदर करें के लिए फिर रकन में तब तक फिर चार गोली अंदर गिर आई नहीं पाती और आदमी खेल में उलच जाता उसको मज़ा आने लगता है कि दूई गोली गिराना चार गोली उठाना उसी में उलच जाता है वह अपनी मरज भूल जाता है तो यह लोग करते हैं आपको याद होगा लोग देखते होंगे तो उसी तरह का सिस्टम चल रह है अरे इस देश में तरक्की की बाते होनी चाहिए और किसके खातिम कतना रुपया कंदेगा फिरी में यह सबसे कोई देश आगे बढ़ने वाला नहीं है पहराल सुनिएगा कि सबकी मंसा चाहे जो हो लेकिन कुदरत का अपना गलग निजाम है वो जिसको चाहेगा वही च साबंध है धल जाएगी देखना यह है कि चरागों का सफर कितना है यह खुली छतों के दिये तो कब के बुझ गये होते कोई तो है जो हवाओं के पर कतरता है बहुत शुक्रिया विरेंजी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद ग्राउंड जीरो से अपने इंपूट कर दो